हेलो, मेरा नाम है आशीष कुमार चौधरी, आप देख रहे हैं Auto Mech चैनल और आज इस video का टॉपिक है why my car shaking या बबलिंग। जब मैं अपनी गाड़ी रोड पे लेके जा रहा हूँ तो मेरी गाड़ी शेक क्यों करती है या बबल क्यों करती है। टॉप फाइव रीज़न मैं आज आपके सामने लेके आया हूँ। इसके अलावा और भी रीज़न हो सकते हैं, बट टॉप फाइव रीज़न मैं आपके सामने लेके आया हूँ। फर्स्ट जो रीज़न है that is related to engine problem. Engine में बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो सकती है, बट मोस्टली टू पार्ट्स ऐसे हैं इंजन के, अगर वो मॉल फंक्शन क्रिएट करेंगे तो उसकी वजह से डेफिनेटली जो है वो गाड़ी में बबलिंग आएगी, गाड़ी में शेकिंग आएगी। The first part is spark plug. Spark plug हमारे जो पेट्रोल इंजन है उनमें रहते हैं और स्पार्क प्लग का काम होता है स्पार्क करना। स्पार्क प्लग बेसिकली हर सिलेंडर के ऊपर एक एक लगा रहता है। अगर थ्री सिलेंडर इंजन है तो तीन होंगे, फोर सिलेंडर इंजन है तो फोर होंगे, सिक्स होंगे तो सिक्स स्पार्क प्लग होंगे। स्पार्क प्लग का काम है कि जब कंप्रेशन स्ट्रोक स्ट्रोक में बात नहीं करूंगा क्योंकि तो बहुत ज़्यादा टेक्निकल हो जाएगा, कि स्पार्क करना और एयर फ्यूल मिक्सचर को बर्न कर देना, बेसिकली इसका एक काम होता है। तो इनका एक फायरिंग ऑर्डर रहता है। जैसे अगर मैं थ्री सिलेंडर इंजन की बात करूं तो वन थ्री टू रहता है, अगर मैं फोर सिलेंडर इंजन की बात करूं तो वन थ्री फोर टू रहता है, अगर मैं फोर सिलेंडर इंजन की बात करूँ तो one five three six two four इसका फायरिंग ऑर्डर रहता है। फायरिंग ऑर्डर से मतलब जैसे कि अगर मैं फोर सिलेंडर इंजन की बात करूं वन थ्री फोर टू, तो पहले सिलेंडर में स्पार्क प्लग स्पार्क करेगा, फिर तीसरे में करेगा, तीसरे वाला सिलेंडर करेगा, फिर चौथे वाला करेगा, फिर दूसरे वाला करेगा। ये फायरिंग ऑर्डर रहता है, हर सिलेंडर के अंदर एक बार एक स्पार्क प्लग फायर करेगा। बट इन सम केस क्या होता है, स्पार्क प्लग जो होता है डिफेक्टिव हो जाता है। कारण बहुत सारे हो सकते हैं। तो जब वो डिफेक्टिव हो जाता है तो मिस कर देता है, जिसको बोलते हैं मिसफायर। तो जब वो मिसफायर हो जाता है तो जैसे तीसरा करना था, पहला हो गया, तीसरा, पहला हो गया, तीसरा हो गया, अब चौथे ने नहीं किया, फिर दूसरे ने किया। तो जब चौथे ने नहीं किया तो वो जो गैप होता है उस दौरान पे इंजन पूरा का पूरा शेक करता है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा जो गाड़ी का स्ट्रक्चर होता है वो पूरा का पूरा बबल करता है और हमको लगता है कि हमारा गाड़ी जो है वो बबलिंग कर रहा है। तो हमारा जो स्पार्क प्लग <clears throat> का जो मेजर सर्विसिंग हम बोलें तो वो स्पार्क प्लग का सर्विसिंग हमारा अस्सी हज़ार के आसपास जो है वो कर लेना चाहिए। उसमें हमें ये देख लेना चाहिए कि स्पार्क प्लग चेंज करने लायक तो नहीं हो गया है। बिफोर मेजर सर्विसिंग, जब हम नॉर्मल सर्विसिंग के लिए जाते हैं तो उस टाइम पर स्पार्क प्लग की क्लीनिंग ज़रूर करवाएं। स्पार्क प्लग में कई बार कार्बन जमा हो जाता है, जो उसका कॉन्टैक्ट पॉइंट होता है वहाँ पे जमा हो जाता है। तो आप स्पार्क प्लग स्पेशली उनको बोलें सर्विस सेंटर में कि हमारा जो स्पार्क प्लग है उसको क्लीन कर दीजिए। तो स्पार्क प्लग मशीन होती रहती है, उसमें पाँच मिनट लगते हैं स्पार्क प्लग को क्लीन करने के लिए, तो वो आप ज़रूर करवाएं और अस्सी हज़ार पे मेजर सर्विसिंग ज़रूर करवाएं। दूसरा जो इंजन का मेन पार्ट जिसका माल फंक्शन है क्रिएट कर सकता है वो है हमारा air filter. Air filter is very important because air filter का काम है <clears throat> जो बाहर से हवा आ रही है उसमें जो एयर में जो अन्य जो अदर पार्टिकल्स हैं जो नहीं चाहिए इंजन के अंदर उनको फ़िल्टर करना। अब एयर फिल्टर में पोर्स होते हैं, छोटे छोटे पोर्स होते हैं, आपने देखे होंगे। तो जब एयर उसके पास उसके बीच में से होकर गुजरती है तो वो पोर्स में डस्ट फंसती जाती है। अगर हम नॉर्मल टाइम पे क्लीनिंग ना करवाएं उसका एयर प्रेशर मरवा के, या जिसको हम बोलते हैं एयर कंप्रेशर से जो कंप्रेस्ड एयर होती है, अगर उससे क्लीन ना करवाएं तो वो मिट्टी जमती रहती जमती रहती है। वन टाइम ऐसा होता है कि जो एयर फिल्टर है वो क्लॉग्ड हो जाता है। क्लॉग्ड मीन्स एयर पास ना हो पाना ईजिली। और जब एयर पास नहीं हो पाती है उस टाइम पे इंजन कांपना शुरू हो जाता है। जैसे कि नॉर्मल आदमी को जब एयर नहीं मिलती है तो वो तड़पना शुरू हो जाता है। सेम इंजन का भी यही फंडा है कि जब उसको एयर नहीं मिलती है, एनफ एयर जो फ्यूल को जलाने के काम आती है, तो वो भी बहुत जल्दी से vibrate करना शुरू करता है, जिसकी वजह से पूरी गाड़ी आपको लगता है कि गाड़ी शेक कर रही है, vibrate कर रही है। आ, जो इंजन का जो फ़िल्टर है, आप उसकी सर्विसिंग टाइम टू टाइम करवाते रहिए। उसको टाइम टू टाइम जब भी आप कोई भी सर्विसिंग कराएं उस टाइम पे आप इसको क्लीन करवा लीजिए। दूसरा जो रीज़न है वो है brake प्रॉब्लम। जब भी हम गाड़ी में brake लगा रहे हैं और हमारी brake लगाने से ही जो है वो जो गाड़ी जो है वो शेक कर रही है, गाड़ी जो है वो vibrate कर रही है, तो उसका कारण है कहीं ना कहीं brake में प्रॉब्लम है। तो जब हम brake लगाते हैं तो brake पे जो ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है वो फ्रंट व्हील पे पड़ता है, because front wheel की ब्रेक्स जो हैं वो ज़्यादा स्ट्रेस्ड हो जाती हैं, मीन्स ज़्यादा काम करती हैं। अब उसके साथ जो बाकी स्टीयरिंग ज्योमेट्री वगैरह वो भी जुड़ी रहती है। बट जब हम brake लगाते हैं और गाड़ी शेक करती है, it means जो ब्रेकिंग वाला जो पार्ट है जिसमें हमारा रोटर डिस्क आ जाता है, ब्रेक पैड आ जाते हैं और साथ में कैलिपर वगैरह आ जाता है, तो उन तीनों में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो सकती है। ब्रेक पैड में ये ब्रेक पैड में ये प्रॉब्लम हो सकती है कि ब्रेक पैड उसके घिस गए हैं, नॉर्मल वियर से ज़्यादा एक्सेसिव वियर हो गए, जिसकी वजह से। दूसरा आ, हमारा जो रोटर है वो कहीं ना कहीं उसमें बेंड है। अब बेंड इतना मत समझिए कि बेंड आपको बहुत डीप बेंड दिखे या बहुत विजुअली बेंड दिखे, विजुअली बेंड नहीं होता वो, बिल्कुल हमारा डायल गेज वगैरह से वो चेक करके बिल्कुल उसमें वो एरर नज़र आता है। पर अगर माइनर सा भी एरर होगा, माइक्रॉन्स में भी एरर होगा, तो जब हम brake लगाएंगे तो डेफिनेटली वो आपकी गाड़ी शेक करे, व्हील को शेक करेगा, व्हील से ऑटोमेटिकली बाकी गाड़ी शेक। कैलिपर जो होते हैं, तीसरा जो कैलिपर रहते हैं, वो कैलिपर ब्रेक पैड को होल्ड करने के काम आते हैं और उसको जो है वो brake जो रोटर है उसके ऊपर उसको फिक्स करते हैं, अटैच करते हैं। तो अगर वो कैलिपर में कहीं प्रॉब्लम है तो भी जो है वो ब्रेक पैड आसानी से रोटर के ऊपर नहीं चिपकेंगे, नहीं प्रेस करेंगे उसको, और brake जब लगेगी तो फिर वो वाइब्रेशन क्रिएट करेंगे। आ, आपका जो ब्रेकिंग का जो सर्विसिंग रहेगा वो रहेगा आपका पचास हज़ार किलोमीटर के ऊपर, आप उसका मेजर सर्विसिंग आप ब्रेक्स का ज़रूर करवाएं। तीसरा है एक्सल प्रॉब्लम। एक्सल गाड़ी में दो रहते हैं, एक फ्रंट एक्सल एक रियर एक्सल। और आपको पता है कि दोनों एक्सल जो हैं वो व्हील को होल्ड करके रखते हैं, गाड़ी का वेट संभाल के रखते हैं। बट जब गाड़ी और बैलेंस करके रखते हैं, गाड़ी का वेट और गाड़ी के स्ट्रक्चर को बैलेंस करते हैं, और जब एक्सल कहीं बेंड हो जाता है, अब बेंड किस वजह से होता है, आप स्पीड में गाड़ी चलाते हैं, पॉट होल्स में धड़ाधड़ गाड़ी लेके जा रहे हैं, या आप कहीं एक्सीडेंट किए हों छोटा मोटा और आपको लगता है कि कहीं नुकसान नहीं हुआ, बट कई बार वो एक्सल में हिट हो जाता है कई बार, या कहीं से नीचे से लग गया है, आपका उबड़ खाबड़ रोड है, रफ रोड है, पॉट होल है, तो वहाँ पे एक्सल डेफिनेटली बेंड होता है। एक मेरा इंसिडेंस है, एक मेरा फ्रेंड था, तो उसका जो टियागो गाड़ी था उसका, और उसका क्या हो रहा था कि उसमें प्रॉब्लम ये रहा था कि टायर उसका बड़ा जल्दी वियर हो रहा था। नया टायर डलवा रहा था, पाँच सात हज़ार किलोमीटर के बाद वो वियर आउट कम्प्लीटली, जिसको बोलते हैं गंजा टायर, वो हो जा रहा था। अब जब वो मैकेनिक के पास गया, एक दो मैकेनिक को समझ नहीं आई बात, जब वो किसी और के पास गया तो उसको समझ आया कि नहीं यार, इसका जो एक्सल है वो बेंड हो गया है। फिर वो एक्सल निकाल के खराद वाले के पास लेके गया, वहाँ पे उसको रिपेयर कराया, तब जाके वही सही हुआ, बट इतना सही फिर भी नहीं हो पाया। तो उसकी वजह से नॉर्मल वियर आउट टायर से ज़्यादा हो जाता है, एक्सेसिव होने लगता है टायर एकदम से। जिस साइड का एक्सल बेंड होगा उस साइड से टायर वो वाला पर्टिकुलर टायर वो वाला बिल्कुल साफ ही होता जाएगा। तो बेंड जरूर चेक करवाएं। और इसके अलावा <clears throat> फ्रंट अगर व्हील ड्राइव है तो उसमें ड्राइव शाफ्ट रहती है। कंप्लीट मैंने वीडियो बनाई है ड्राइव शाफ्ट के ऊपर, यहाँ आई बॉल में बटन मैं दे रहा हूँ, प्रैक्टिकली मैंने वीडियो बनाई है, आप ज़रूर देखिएगा उस वीडियो को। और उस आई उस ड्राइव शाफ्ट में क्या रहता है कि रबड़ बूट रहते हैं, रबड़ बूट के अंदर बॉल जॉइंट होता है, उसमें ग्रीसिंग भरी जाती है। अगर ग्रीस कम हो गई, बॉल जॉइंट घिस गए हैं, तो भी जो है वो गाड़ी आपका मिसबैलेंस करेगा, गाड़ी शेक करेगा, vibrate करेगा एंड बबल करेगा। The fourth one is wheel problem, wheel steering wheel, not wheel, steering wheel problem. अगर स्टीयरिंग व्हील आपका बबल कर रहा है, आप स्टीयरिंग कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि आपका वाइब्रेशन हाथों में फील हो रही है, तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि आगे के जो दो टायर हैं, बिकॉज स्टीयरिंग व्हील आगे के दो टायर को मूव करता है, स्विंग करता है ताकि वो लेफ्ट राइट टर्न ले सकें। तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि आगे के जो टायर हैं उनमें से कोई एक टायर में प्रॉब्लम है। अब उसमें टायर में प्रॉब्लम ये हो सकती है कि या तो उसका बैरिंग निकल गया है, या उसका सॉरी निकल नहीं गया, उसका बैरिंग या तो घिस गया है, व्हील का पर्टिकुलर बैरिंग घिस गया है, या जो मैंने कहा कि जो हमारा ड्राइव शाफ्ट है जो व्हील तक जाता है, इंजन में पावर बनती है, गियर बॉक्स में आती है, गियर बॉक्स से ड्राइव शाफ्ट एक इधर को जाती है लेफ्ट साइड को, एक ड्राइव शाफ्ट रॉड जो है वो राइट साइड को जाती है। और जब इन ड्राइव शाफ्ट के अंदर जो सीवी ज्वाइंट मैंने ऑलरेडी कहा लास्ट पॉइंट में, अगर ये सीवी ज्वाइंट अगर वियर आउट हो गए हैं तो भी वो व्हील जो है वो शेक करेगा, वीडी पूरी की पूरी गाड़ी को हिला देगा। Last but not least fifth point is tyres, most important part.
आप गाड़ी एक सर्टेन स्पीड पे लेके जा रहे हैं, जब एक गाड़ी सर्टेन स्पीड पे पहुंच जाती है और आपको लगता है कि अब वाइब्रेशन स्टार्ट हो रही है, इस स्पीड के बाद वाइब्रेशन स्टार्ट हो रही है, तो that problem is related to wheel balancing. आप अपने व्हील को अपनी शॉप पे ले जाइए, वर्कशॉप पे, वहाँ पे व्हील बैलेंस करवाइए उसका। आ, हर व्हील को बैलेंस करिए व्हील मशीन के ऊपर। बैलेंसिंग से मतलब ये होता है कि टायर अगर व्हील अनबैलेंस है तो उसमें बबलिंग आना शुरू हो जाता है। बैलेंसिंग से क्या होता है कि वो वेट लगाते हैं। अब इसमें एल्युमिनियम अलॉय के जो व्हील होते हैं, अलॉय वाले व्हील में अलग वेट लगते हैं, जो स्टील वाले रिम होते हैं उनमें अलग वेट लगते हैं, तो ये देख लीजिएगा ज़रूर। तो अब ये 10 ग्राम कितने ग्राम कितना कहाँ, जैसे वो व्हील मिस जो वेट है वो मिसमैच है, तो मशीन बताती है एरो, जहाँ पे एरो आएगा वहाँ पे वो हैमर से वो वेट वहाँ पर रिम में अटैच कर देंगे, जिसकी वजह से व्हील बैलेंस हो जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो टॉलरेंस आ जाएगी और वो व्हील आपका फिर प्रॉपर घूमेगा। अगर ये अगर आपका सर्टेन स्पीड पे अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो आप बैलेंसिंग करवाइए। दूसरा, अगर आपका टायर अनइवन बियर हो रहा है, अगर आपका फ्रंट का टायर या लास्ट का टायर, कोई भी टायर स्पेशली आगे के, अगर आपको कोई आ, अंदर से टायर वियर हो रहा है कोई या, या कोई बाहर से वियर हो रहा है तो <clears throat> तो प्रॉब्लम है, क्योंकि टायर जो है वो तब ठीक माने जाते हैं, उनकी अलाइनमेंट तब ठीक मानी जाती है जब वो प्रॉपर एक समान घिसें, इवन वियर हो। बट जब अनइवन वियर होता है इट मीन्स आपका अलाइनमेंट प्रॉब्लम है, तो आपको wheel alignment करवानी चाहिए, उसकी वजह से भी जो है वो गाड़ी शेकी हो जाती है। तीसरा, आप अलाइन जो व्हील का जो रोटेशन है वो ज़रूर करवाइए। जब आपकी गाड़ी कुछ किलोमीटर चल पड़ती है, आप अलाइनमेंट भी करवा चुके हैं, आप बैलेंसिंग भी करवा, करवाते हैं, तो आप गाड़ी के व्हील का रोटेशन ज़रूर करवाइए। फोर व्हील रोटेशन करते हैं मैक्सिमम लोग, फाइव व्हील रोटेशन नहीं करते हैं। फोर व्हील जो आगे वाले दो और पीछे वाले पहिए दो, ऐसे करके वो मैं चार्ट दे दूंगा किस तरह से, मैं डिटेल में नहीं समझा पाऊंगा ऐसे, तो चार्ट में ये अपना डायग्राम दे दूंगा इस तरह से फोर व्हील रोटेशन का। और फाइव व्हील रोटेशन का करवाना चाहिए बिकॉज स्टेपनी भी हमारे पास होती है। तो जब हम नई गाड़ी लेते हैं तो चार व्हील यूज़ करते हैं, पाँचवां व्हील काफ़ी टाइम तक यूज़ ही नहीं होता, कई कई हज़ार किलोमीटर। जब हम यूज़ करते हैं तो क्या होता है, मिसमैच हो जाता है, एक घिसा हुआ है और एक नया है, तो इस कर से थोड़ा तो कोशिश ये करनी चाहिए कि उसको भी बीच बीच में जो स्टेपनी है उसको भी बीच बीच में यूज़ में लेते रहें ताकि वो इवन बियर हो सब टायर्स की। और जब वो रोटेशन करें व्हील का तो पांच व्हील के साथ रोटेशन करें जिससे कि गाड़ी का बैलेंस बना रहे। तो होप आपको ये पांच पॉइंट, जो मेजर पांच पॉइंट थे कि वाई माई कार शेक और bubble when it but it reaches at a certain speed, तो आपको ये अगर पॉइंट्स अच्छे लगे हैं और ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ यार एक थम्स अप दे दीजिए, लाइक कर दीजिए और <clears throat> नीचे Auto Mech चैनल के साथ सब्सक्राइब बटन है, please click on that, subscribe कीजिए चैनल को, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में गाइस, टिल then bye bye.